जय माता दी दोस्तों, आने वाले करवा चौथ व्रत के लिए आप सभी माताओं बहनों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। भगवान श्री हरि विष्णु आपकी जोड़ी हमेशा सलामत रखें और आप जीवन पर्यंत अपने पति की लंबी आयु के लिए करवा चौथ का व्रत करती रहें, यही कामना करती हूँ। और इसी कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ करवा चौथ व्रत में मासिक धर्म या पीरियड से अगर गुजरते हैं तो आपको अर्घ जो है वो कैसे देना चाहिए, पूजा जो है वो कैसे करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं कि करवा चौथ व्रत में पीरियड्स के दौरान पूजा जो है वो हमें करनी चाहिए तो कैसे करनी चाहिए। तो अगर आप पहले से ही सारी तैयारी जो है वो बना रहे थे और लास्ट में आपको करवा चौथ के दिन या करवा चौथ के एक दिन आगे पीछे पीरियड्स जो है वो आ गया है और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए, तो आप पूरी विधिवत रूप से व्रत करें। व्रत आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। करवा चौथ व्रत आप रखते चले आ रहे हैं तो आपको ये व्रत जो है वो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। आपको व्रत जो है वो अपना कंटिन्यू करना है। रह गई पूजा की बात, रह गई अर्घ की बात, तो देखिए जो चंद्रदेव को अर्घ है वो आप अपने पति से दिलवा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी जो है वो नहीं है। मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अभी मैं बोलूँ कि आप अपने सास से, ननद से, देवरानी जेठानी से या आस पड़ोस मोहल्ले में किसी से भी अर्घ जो है वो दिलवा दीजिए, तो अभी एकल परिवार हो गए हैं। बहुत सारी बहनें जो परदेश में रहती हैं उनको देवरानी जेठानी तो आप छोड़ ही दीजिए, अड़ोसी पड़ोसी भी कोई नहीं मिलती हैं जिनसे वो अपने नाम की पूजा अर्चना जो है वो करवा पाएँ। तो ऐसे में आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, आपको व्रत करना है। अर्घ जो है वो आपको अपने पति से दिलवा देना है। जो चौकी लगा के पूजा की जाती है वो आपको नहीं करनी है, क्योंकि वो पूजा आप अपने पति से करवा नहीं सकते हैं, क्योंकि वो माता पार्वती को सिंदूर लगा नहीं सकते हैं, चीज़ें अर्पण नहीं कर सकते हैं। जिस प्रकार से आप पूजा अर्चना करना चाहती हैं उस प्रकार से वो नहीं कर सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको स्किप कर देना है, इस चीज़ को आपको छोड़ देना है, आपको नहीं करना है। चौकी लगा के जो पूजा है वो आप छोड़ दें, बिल्कुल ना करें। व्रत नहीं छोड़ना है, व्रत आपको पूर्ण करना है। चंद्रदेव को जो अर्घ है वो आप अपने पति से दिलवा दीजिए। इसके साथ ही साथ जब चंद्रदेव को अर्घ जो है वो दिवा दिया जाता है, जब वो चंद्रदेव को अर्घ जो है वो दे देते हैं, उसके बाद आपको अपने पति के पैर छूने हैं, उनके हाथ से पानी पीना है और जो पति की पूजा है वो आपको करना है। पति की पूजा में किसी भी प्रकार की कोई भी कंजूसी आपको नहीं करना है। पति की पूजा आप पूरी विधिवत रूप से कर सकती हैं। इसमें अगर आपका पीरियड्स या मासिक धर्म चल भी रहा है तो इसमें आपको बिल्कुल भी असमंजस्य की स्थिति नहीं बनानी है, सोचना समझना नहीं है बिल्कुल भी। ऐसी स्थिति में आप पूजा पाठ जो है वो कर सकते हैं अपने पति की, चंद्रदेव की नहीं करना है, महादेव की नहीं करना है, माता पार्वती की नहीं करना है, करवा माता की नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ अपने पति की पूजा जो है वो आपको करनी है। पति की पूजा आप उसी प्रकार से करें जैसे आप हर साल करती हैं। आप उनको चंदन से या रोली से जिससे भी तिलक लगाती हैं, हल्दी चावल से तिलक कीजिए, उनको मिठाई खिलाइए, आरती उतारिए, पैर छुइए, जिस भी प्रकार से आप पूजा करती हैं, हार वार पहनाती हैं तो आप उसी प्रकार से पूजा पाठ जो है वो कीजिए। बस आपको जो भगवान हैं उनकी पूजा जो है वो नहीं करनी है। तो उम्मीद करती हूँ कि इस छोटे से वीडियो ने आपको संपूर्ण जानकारी जो है वो दे दी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आप सभी माताओं बहनों को करवा चौथ व्रत की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय माता दी दोस्तों।